नमस्कार दोस्तों, मैं हूं देवाशीष और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल DP GARDENING। दोस्तों, आज मैं आप लोग को बैंगन का प्लांट ग्राफ्टिंग करके दिखाऊंगा किस तरह से आप बहुत ही आसानी से इसको ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। ग्राफ्टिंग करने से आपका प्लांट तीन से चार साल तक ज़िंदा रहेगा। ये है कांटा बैंगन का प्लांट, बहुत ही आसानी से आपको रोड साइड में मिल जाएगा, नहीं तो जंगल में भी मिल जाएगा, हर कहीं ये आसानी से मिल जाता है। पहले तो आप लोग को प्लांट का ऊपरी हिस्सा ऐसे काट लेना है और साइड में जो छोटा-छोटा ब्रांच है उसको भी आपको हटा देना है। दोस्तों, ये प्लांट आप बीज से भी ग्रो कर सकते हैं, नहीं तो आप इसका प्लांट लेकर के किसी भी एक जगह पे लगा दीजिए, मतलब किसी भी एक पट में लगा दीजिए। लगाने के बाद ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा। बड़ा होने के बाद इसको लेके हम लोग ग्राफ्टिंग करेंगे। दोस्तों, इसका जो रूट सिस्टम है बहुत ही मजबूत है, ये इतना आसानी से मरता नहीं है। अब क्या करेंगे, इसका जो साइड में जो छोटा-छोटा ब्रांच निकला है इसको भी काट देना है, लेकिन सारे ब्रांच आपको काटना नहीं है, कम से कम एक दो गो ब्रांच आपको रखना है, नहीं तो ये प्लांट मर जाएगा। जिस चाकू या ब्लेड से आप ग्राफ्टिंग करेंगे ये बिल्कुल नया होना चाहिए, नहीं तो ये पूरी तरह से साफ सुथरा होना चाहिए और इसका धार भी बहुत ही बढ़िया रहना चाहिए, तब जा कर के इसमें आप ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। देखिए, इसमें मैंने ये बैंगन का ब्रांच लेकर के उसका पास में इसका नाप कर लिया हूँ कि किस जगह में इसको मेरे को जोड़ना है। इसका पास बैंगन का ब्रांच लेकर के आना है और इसका पास आप लोग को नाप के देख लेना है कि कहाँ से मेरे को कटिंग करना है और कहाँ से इसको मेरे को जोड़ना है। देखिए, यहाँ पे मैं थोड़ा सा तिरछा कट लगा लेता हूँ। जो कांटा बैंगन का प्लांट है उसमें मैं थोड़ा सा तिरछा कट करके फिर ये जो बैंगन का ब्रांच है मैं इसको भी इसका पास लेकर के आता हूँ, फिर देख लेता हूँ मेरे को कहाँ पे इसमें भी थोड़ा तिरछा कटिंग करके इसमें जोड़ना है। देखिए, मैंने जो कटिंग पहले लगाया हूँ कांटा बैंगन का प्लांट में, ये ऊपर से नीचे तक मैंने लगाया हूँ और ये जो बैंगन का ब्रांच में मैं कटिंग लगा रहा हूँ तिरछा कट, ये नीचे से ऊपर उसी हिसाब से मैं लगा रहा हूँ। और इसका जो बाहरी हिस्सा है इसका थोड़ा सा छिलका मैं उतार लेता हूँ, आपको भी ऐसे उतार लेना है। फिर यहाँ पे मैं इसको लेके यहाँ पे फिट करके देखूंगा। देखिए, मैंने यहाँ पे इस तरह से फिट कर लिया हूँ, लेकिन मैंने जो कांटा बैंगन का थोड़ा सा छिलका उतारा हूँ, मतलब तिरछा कट लगाया हूँ, उसमें भी मेरे को थोड़ा सा छिलका बाहरी तरफ से उतार लेना है ताकि ये अच्छी तरह से वहाँ जोड़ जाए।
इसका कटिंग उसका अंदर घुसा देना है और उसका कटिंग इसका अंदर घुसा देना है। ऐसा करके आप फिट कर लीजिए। फिट करने के बाद एक ग्राफ्टिंग टेप दे करके इसको आप अच्छी तरह से बांध लीजिए, जिस तरह से मैं बांध रहा हूँ। अगर आप लोग का पास ऐसा टेप नहीं है तो आप घर में किसी भी पॉलीथीन को कट के ऐसे टेप बना सकते हैं और उसको लेके आप इसमें इसी तरह से बांध सकते हैं। लेकिन आपको ये भी ध्यान में रखना है, जो पॉलीथीन आप यूज करेंगे इसमें ग्राफ्टिंग टेप के हिसाब से, ये थोड़ा साफ़ सुथरा वाला पॉलीथीन होना चाहिए। अगर साफ़ सुथरा वाला पॉलीथीन नहीं होगा तो इसमें फंगस अटैक हो जाएगा और फंगस लगने की वजह से ये ग्राफ्टिंग सक्सेस नहीं हो पाएगा, ये मर जाएगा। दोस्तों, आप लोग का मन में सवाल आ रहा होगा कि हम लोग ये जो कांटा बैगन का प्लांट इसमें क्यों ग्राफ्टिंग करेंगे, दूसरा प्लांट में क्यों हम लोग ग्राफ्टिंग नहीं करेंगे। देखिए, ये जो प्लांट है इसका रूट सिस्टम बहुत ही मजबूत है, बहुत स्ट्रांग है। ये तेज़ धूप में भी मरता नहीं है। इसका रूट पानी ज़्यादा होने से या कम होने से ये ख़राब नहीं होता है, ये मरता नहीं है। इसीलिए हम लोग इसमें ग्राफ्टिंग करते हैं। देखिए, ये बहुत ही कांटादार प्लांट होता है, इसमें हर जगह कांटा ही कांटा होता है। इसलिए ये प्लांट इतना बड़ा होने से पहले आप लोग को इसमें ग्राफ्टिंग कर लेना है। ये काफ़ी बड़ा हो गया है और ग्राफ्टिंग करने से पहले आप इसमें जो कांटा है, जो चाकू आप इस्तेमाल करेंगे, थोड़ा थोड़ा इसमें घिस देंगे तो इसमें से सारे कांटा निकल जाएगा। ऐसे करके आपको ग्राफ्टिंग करना है। ज़्यादा बड़ा होना तक आपको इंतज़ार नहीं करना है। आप इसको बीज से भी ग्रो कर सकते हैं। आपको बीज बहुत ही आसानी से कहीं भी मिल जाएगा। मतलब आप रोड साइड में देखेंगे तो हर कहीं ये आसानी से उग जाता है और ये आसानी से मरता नहीं है। आप इसको बीज से भी ग्रो कर सकते हैं, नहीं तो कहीं से भी आप प्लांट ले करके इसको आप गमले में लगा करके थोड़ा सा बड़ा हो जाने के बाद आप इसमें ग्राफ्टिंग करेंगे तो आपका प्लांट तीन से चार साल तक ज़िंदा रहेगा और इसमें भरपूर फल लगेगा। इसमें बीमारियां भी नहीं लगता है। बैंगन और टमाटर का प्लांट में ज़्यादातर फंगस लगने की वजह से इसका जो गोड़ा सड़ जाता है, मतलब इसका रूट खराब हो जाता है, इसका वजह से ये मर जाता है। अगर आप इसमें ग्राफ्टिंग कर देते हैं तो ये सारे समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा। मैंने पहले ब्रांच में एक वैरायटी ग्राफ्टिंग किया हूँ, फिर ये दूसरा ब्रांच है, इसमें मैंने दूसरा वैरायटी का ब्रांच ग्राफ्टिंग कर रहा हूँ। देखिए, ठीक अपोजिट करके आपको इसका छिलका उतारना है, तिरछा कट लगाना है ठीक अपोजिट करके। अगर सेम सेम पर्सन से आप कटिंग कर देते हैं, मतलब ऊपर से अगर कांटा बैगन का भी छिलका उतार लिया है और बैंगन का भी छिलका उतार लिया ऊपर से, तो आप इसको ग्राफ्टिंग नहीं कर सकते हैं। आपको ठीक अपोजिट करके इसको थोड़ा तिरछा कट लगाना है ताकि ये अच्छी तरह से इसमें फिट हो जाएगा। फिट हो जाने के बाद आपको एक टेप का सहायता से इसको बाँध देना है, लेकिन बिल्कुल आपको मीडियम टाइट करके बाँध देना है। जब से आप ग्राफ्टिंग करेंगे तब से लेकर के चार हफ्ते के अंदर अंदर ये पूरी तरह से सक्सेस हो जाएगा। तब इसको आप काट के दूसरा जगह में शिफ्ट कर सकते हैं। आपको पहले देख लेना है कि ये सक्सेस हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर ये ब्रांच धीरे-धीरे बढ़ना शुरू हो जाएगा और ये जो पीपी मतलब ये हम लोग जो ग्राफ्टिंग टेप दे करके इसको बांध रहे हैं, ये पूरी तरह से टाइट हो जाएगा। और टाइट होने के बाद जो ब्रांच हम लोग इसमें ग्राफ्टिंग किए हैं ये भी धीरे-धीरे बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो आपको पता चल जाएगा कि ये पूरी तरह से सक्सेस हो गया है। इसको आप काट के दूसरा जगह शिफ्ट कर सकते हैं। इसका जो दो ब्रांच है, दो ब्रांच में मैंने अलग-अलग वैरायटी ग्राफ्टिंग कर लिया हूँ। अभी क्या करना है, जो ऊपर की तरफ रह गया है इसको काट के इसे आपको हटा देना है। लेकिन आपको ध्यान रखना है इसमें कम से कम एक ब्रांच आपको रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये बिल्कुल मर जाएगा। ब्रांच रहेगा तो ये मरेगा नहीं। देखिए ये है ग्रीन कलर का बैंगन का ब्रांच मैंने इसमें जोड़ा हूँ, लेकिन पहले जो ब्रांच मैंने इसमें जोड़ा था ये है ब्लैक कलर का बैंगन का ब्रांच। दो अलग-अलग वैरायटी का ब्रांच मैंने इसमें जोड़ दिया हूँ। ग्राफ्टिंग करने के समय जो चाकू आप इस्तेमाल करेंगे, पहले से अगर सैनिटाइज करके इसको इस्तेमाल करेंगे तो ये बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको देगा। अगर सैनिटाइज नहीं करते हैं, पुराना चाकू से अगर आप ग्राफ्टिंग करते हैं तो ये सक्सेस होने का संभावना थोड़ा कम रहता है। उम्मीद है दोस्तों मेरा ये वीडियो आप लोग को ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।